कि वाले हमारी मीटिंग दो दिखाएंगे ही नहीं तो एक तरफ गांधी जी दूसरी तरफ गोटसे एक तरफ नफरत और हिंसा अहमकार और दूसरी तरफ मुहबत आदर भाईचारा अब देखिए जहां भी यह जाते हैं नफरत फिलाते हैं गुस्सा पैदा करते हैं अब हुआ क्या अब मध्यप्रदेश में मध्यप्रदेश का युवा मध्यप्रदेश का किसान इनसे नफरत करने लग गया है जो उन्होंने जनता के साथ किया अब जनता उनके साथ कर रही है और इसलिए हमने ये साथ यात्राएं जन अक्रोश यात्राएं मध्यप्रदेश में निकाली हैं इससे पहले भारत चोड़ो यात्रा में कन्या कुमारी से हम कश्मीर तक चले और मध्यप्रदेश से पैदल निकले कमलनाच जी कितने किलोमेटर चले थे हम यहां नहीं नहीं मध्यप्रदेश में तोटल कितने चले थे नहीं नहीं यात्रा कितने किलोमेटर चली थी लगबग 180 किलोमेटर हां यह देखे 370 किलोमेटर हमारी यात्रा मध्यप्रदेश में चली थी किसानों से मिले युवाओं से मिले माताएं बहनों से मिले मुझे सिरफ दो तीन बाते कहीं सबसे पहले मध्यप्रदेश हिंदुस्तान में भरष्टचार का सेंटर है एपी सेंटर है और जितनी जितना भरष्टचार बीजेपी के लोगों ने मध्यप्रदेश में किया है पुरे देश में यह नहीं किया है बच्चों के फंड्स, मिड़े मील के फंड्स, स्कूल यूनिफॉर्म के फंड्स चोरी किये महाकाल कॉरिडॉर में बीजेपी ने पैसा चोरी किया वियापम स्कैम को आप सब जानते हो एक करोर युवाओ को इनोंने नुकसान पहुंचाया MBBS की सीट्स बेची जाती है और पेपर लिख किये जाते है ये इनका राज है दूसरी बात किसानों ने अपनी बात बताई किसानों ने कहा और यहाँ आप सोयबी नुगाते हो आप इसको सबसे अच्छी तरह समझोगे कि हमें मध्यप्रदेश की सरकार सही दाम नहीं देती है अब आप जाईए 36 गर में जाईए पास जाईए दूर नहीं है 36 गर जाईए और 36 गर के किसी भी किसान से आप पूछे 36 गर में धान के लिए किसानों को कितना पैसा मिलता है कॉंग्रेस की सरकार कितना पैसा देती है हमने वाइदा किया था 2,500 रुपए धान के लिए दिये जाएंगे और 36 गड़ में जो हमने वाइदा किया वो हमने वाइदा पूरा करके दिखा दिया मध्यप्रदेश में कर्जा माफी का वाइदा किया चत्रिसगर में किया राजिस्तान में किया करनाटक में किया हर स्केट में हमने कर्जा माफी की थी यहां पर कबल नाची कर्जा माफ करवा रहे थे और यहां आपको दोका देके आपकी सरकार को बीजेपी वालों ने चोरी क सभी बात है अट भाई और बेनों 18,000 किसानों ने यहाँ पे पिछले 18 साल आतम हत्या की है तीन किसान हर रोज मध्यप्रदेश में मरते हैं यह इनकी सरकार है क्यूं? क्यूंकि यह चुने हुए लोगों के लिए काम करते हैं पहली बार हिंदुस्तान की हिस्ट्री में पहली बार किसान टैक्स दे रहा है इन्होंने जी-एस्टी लागों की और पाच कानून लाए काले कानून किसानों को दबाने के खतम करने के कानून हिंदुस्तान के सारे के सारे किसान इनके खिलाब खड़े हो गए नरेंद्र मोधी जी कहते है किसानों के फाइदे के लिए मैं ये कानून काले कानून लाया हूँ अगर किसानों के फाइदे के लिए कानून लाए तो किसान सडक पे क्यों उत्रे है नरेंद्र मोधी जी कहना चाते थे कि किसानों को कोई समझ नहीं है किसान अपने हिद को नहीं जानते नरेंद्र मोधी कहना चाहते थे कि हिंदुस्तान के दोती नरपपती अदानी जी किसान को फाइदा पचाने के लिए काम करते है भाई और वेनों आप करनाटक जाए जाएए राजस्तान जाएए 36 गर जाएए हिमाचल जाएए हमारी सरकारें गरीबों के लिए कमजोर लोगों के लिए काम करती है करनाटक में हमने पांच गैरंटी दी गरीबों के लिए महिलाओं के लिए किसानों के लिए आप जाएए करनाटक में जाएए करनाटक की महिलाएं पस्ट में जाने के लिए एक रुप्या नहीं देती है मुफ्त में घूमती है कहीं भी जाना हो करनाटक में करनाटक की महिलाएं फ्री में जाती है हर महीने उनके बैंक अकाउंट में सीधा पैसा हाता है सर्कार पैसा देती है 36 गड़ में जाईए किसानों का कर्जा माफ किया किसानों को सही दाम दिलवाते हैं राजिस्तान में जाईए स्वास के बारे में पूछिए मुफ्त में वहाँ पे दवाई मिलती है 15 लाग रुपए का वहाँ पे फ्री में इलाज होता है हाट सर्जिरी करवानी हो बड़ी से बड़ी सर्जिरी करवानी हो राजिस्तान में जाईए पता लगाईए राजिस्तान की जंता को वहाँ पे फ्री में सर्जिरी मिलती है सरकार जंता के लिए चलनी चाहिए सरकार किसी संगाटन के लिए या एक दो बड़े उद्योग पतियों के लिए लिए चलनी चाहिए और ऐसे ही सरकार हम यहां मध्यप्रदेश में चलना चाहते हैं और कमलनाज जी का काम आपने देखा है काम करना जानते हैं और जो उन्हेंने काम शुरू किया था वो काम मध्य प्रधेश में पूरा करने जा रहे है मैं आपसे आखरी बात कहना चाहता हूं Parliament में मैंने अदानी जी की बात उठाई भाषण दिया जैसे ही मैंने अपना पार्लमेंट में अदानी जी का भाशन दिया वैसे ही BJP ने मेरी लोग सभा की जो सदस्यता है उसे रद कर दे